Hello friends, welcome back to Pretty Corner. और आज की इस वीडियो में हम लोग करेंगे गणेश चतुर्थी की पूजा विधि। वैसे तो हर महीने में ही गणेश चतुर्थी का जो है व्रत पूजन किया जाता है, लेकिन भद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की जो चतुर्थी आती है उसे बहुत ही विशेष बताया गया है। और आप अगर कभी भी पूजन नहीं करते या व्रत नहीं करते चतुर्थी का, लेकिन अगर सिर्फ आप इस चतुर्थी का भी करते हैं तो भी बहुत अच्छा बताया जाता है। और आप व्रत दोनों तरह से कर सकते हैं, या तो आप फलाहार कर सकते हैं या फिर आप एक टाइम भोजन भी कर सकते हैं। और अगर आप कभी भी नहीं करते हैं और सिर्फ इस चतुर्थी का व्रत करते हैं तो बहुत पुण्य मिलता है। और अगर आप व्रत नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, आप केवल इस दिन पूजा ज़रूर करें गणेश जी के, विशेषकर बहुत अच्छा दिन होता है ये। और अगर आप स्थापना कर रहे हैं तो उसकी वीडियो और, और गणेश चतुर्थी से रिलेटेड सारी वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगी, उन्हें भी जाके ज़रूर देखिएगा। और अब मैं आपको बता देती हूँ कि इसकी सरल पूजा कैसे कर सकते हैं आप। तो सबसे पहले देखिए, मैंने यहाँ पे चौकी लगा ली है और उसके ऊपर मैंने थोड़े से चावल रखकर भगवान को आसन दे दिया है। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा गंगा जल का छींटा देके भगवान को स्नान करवा लिया है। अब मैं यहाँ पे चंदन का और रोली का भगवान जी को तिलक लगा लूँगी। चंदन और रोली से दोनों से तिलक किया जाता है भगवान को, और आप चाहें तो हल्दी भी लगा सकते हैं। उसके बाद इस तरीके से हम भगवान को थोड़े से अक्षत लगा लेंगे, यानी कि चावल। और आप ध्यान रखिएगा कि आपकी पूजा के चावल टूटे हुए ना हो, साबुत चावल ही आपको लेने हैं। अब इसके बाद हम भगवान जी को द्रवा घास चढ़ा देंगे, क्योंकि वो भगवान जी को अति प्रिय होती है। और अगर आपको गुड़हल के फूल मिल जाएं तो बहुत अच्छी बात है, भगवान जी को बहुत प्रिय हैं, तो आप गुड़हल के चढ़ाइएगा। आज मुझे मिल गए हैं तो मैं यहाँ गुड़हल के फूल चढ़ा रही हूँ। पर अगर आपको गुड़हल के नहीं मिलते तो कोई बात नहीं, आप लाल रंग के फूल ले लीजिएगा, और वो भी नहीं मिलते तो आप कोई भी फूल चढ़ा के भगवान जी की पूजा कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे भगवान जी को जनेऊ चढ़ा देंगे और उसके बाद यहाँ पर ये मैं वस्त्र रूपी कलावा चढ़ा रही हूँ। अगर आपके पास छोटा सा कोई पटका हो भगवान जी की मूर्ति के हिसाब से तो आप वो चढ़ा सकते हैं। और इसके बाद हम भगवान जी को चंदन लगा देंगे। और अगर आपने व्रत रखा हो, फलाहार वगैरह करा हो, तो आप इस तरीके से दूध से बनी मिठाई या पेठे की मिठाई या फ्रूट्स वगैरह चढ़ाइएगा, ताकि जिनका व्रत हो वो भी प्रसाद में इन्हें खा सकें। और साथ में आप मोदक ज़रूर चढ़ाइएगा भगवान जी को, लड्डू और मोदक भगवान जी को बहुत पसंद है तो वो ज़रूर रखिएगा। अब थोड़ा सा चावल का आसन देते हुए हमने यहाँ पे हमारे दीपक को भी स्थापित कर लिया है, जो जोड़ लिया है हमने। और अब यहाँ पर मैं कुछ फ्रूट भी चढ़ा दूंगी, ताकि जो आसपास आपके पूजा में भी लोग बैठे हों, कोई जने हों, तो आप उन्हें भी फल ज़रूर दें। और इसके बाद यहाँ पर मैंने थोड़े से ये चावल ले लिए हैं हाथ में इसकी कथा करने के लिए। और इसकी कथा की वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, आप उसे भी जाके ज़रूर देखिएगा। इस तरीके से आप कथा कर लीजिएगा। उसके बाद हम कपूर से आरती कर देंगे भगवान जी की। और अब यहाँ पर आप धूप दीप दिखा के भगवान जी की इस तरीके से आरती कर लीजिएगा गणेश जी की। और उसके बाद हम यहाँ पर कुछ दक्षिणा चढ़ा देंगे।
और जैसा कि आप जानते ही हैं कि जो भद्रपद की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी होती है उस दिन चंद्र दर्शन करना जो है वर्जित बताया जाता है। इसके पीछे भी एक पौराणिक कथा है। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि आप जहां आपने पूजा करी होगी वहीं पर आप एक थाल ले लीजिएगा, इस तरीके से परात वगैरह, या आप कोई चौड़ा सा बर्तन ले लीजिएगा और उसमें इस तरीके से आप स्वास्तिक बना लीजिएगा। रोली से या हल्दी से भी बना सकते हैं आप। और उसके बाद इसमें थोड़े से हम पुष्प चढ़ा देंगे और फिर इसके अंदर हमें जल देना होता है। मैं आपको बता देती हूँ कैसे। और इसके पीछे भी एक पौराणिक कथा है। ऐसा कहा जाता है कि जब भगवान जी गणेश जी और चंद्रमा की एक बार लड़ाई हो गई थी, चंद्रमा ने जो है भगवान जी गणेश का जो है मजाक उड़ाया था उनके मुख को लेकर, तब भगवान गणेश ने उनको जो है श्राप दिया था और ऐसा कहा था कि जो भी भद्रपद की चतुर्थी वाले दिन तुम्हारे दर्शन करेगा उसके ऊपर जो है चोरी का इल्ज़ाम लगेगा, बेईमानी का इल्ज़ाम लगेगा और वो मतलब उसका जो है पापी बनेगा। तो तब से जो ऐसा कहा जाता है कि चंद्र दर्शन नहीं करने चाहिए चतुर्थी वाले दिन भद्रपद की। बाकी दिन आप कर सकते हैं, बाकी चतुर्थियों पे आप कर सकते हैं, लेकिन भादो मास की पे नहीं करना होता। तो ये देखिए, आप पीतल का लोटा ले लीजिएगा, क्योंकि जो तांबे का लोटा होता है उसमें दूध वगैरह नहीं डाला जाता है, तो आप पीतल का लोटा ले लीजिएगा इस तरीके से। और अब ये देखिए, इसमें मैंने थोड़ी सी ध्रुवा घास डाली है, थोड़ा सा मैं दूध डाल दूँगी, थोड़ी सी इसमें जो है हम चीनी डाल देंगे और उसके बाद इस तरीके से हम जो है चंद्रमा को अर्क देंगे। तो हम ये हमने जो थाल में स्वास्तिक बनाया है और ऊपर चंद्रमा बनाए हैं, इन्हीं को जो है हम चंद्रमा मानेंगे। और ये देखिए, मैंने थोड़े से फूल भी डाल दिए हैं गुड़हल वगैरह के, जैसे भगवान जी को पसंद होते हैं गुड़ गणपति भगवान को। तो इस तरीके से मैंने इसमें फूल डाल दिए हैं। और अब हमें ना इस जो परात है इसमें भगवान चंद्रमा का जो है ध्यान धरते हुए इस तरीके से गणेश भगवान के सामने इस तरीके से आप जो है चंद्रमा को अर्क दे सकते हैं। आपको इस तरीके से धीरे धीरे से अर्क देना है और आपको खड़े होकर अर्क देना है, बैठ करके बिल्कुल भी नहीं देना है। तो आप इस तरीके से अर्क दे सकते हैं। और जो आप अर्क दे देंगे, जैसे इसमें फूल वगैरह हम सब डाल देंगे, तो अब रात को आप बाहर नहीं जाएंगे इसका पानी डालने, आपको चंद्रमा के दर्शन बिल्कुल नहीं करने हैं। आप नेक्स्ट डे मॉर्निंग में जब उठेंगे तब आप जो है ये जो आपने अर्क दिया है इसे आप अपने घर के पेड़ पौधों में डाल दीजिएगा।
तो इसी तरीके से आप भी जो है भद्रपद यानी कि भादो मास की चतुर्थी की सरल तरह से पूजा कर सकते हैं, चंद्रमा को अर्घ दे सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा।